पहाड़ियों के बीच बसे एक हलचल भरे गांव के मध्य में काई नाम का एक युवा लड़का रहता था। काई अपनी अधीरता के लिए जाने जाते थे। वो किसी भी चीज़ का इंतज़ार नहीं कर सकता था, चाहे वो खेल में अपनी बारी का इंतज़ार करना हो या अपनी फसल उगने का। इस अधीरता के कारण वो अक्सर जल्दबाजी में निर्णय लेते थे, जिसके परिणामस्वरूप परेशानी होती थी। उनकी माँ, मेई नाम की एक बुद्धिमान महिला, अक्सर उनसे कहती थी, धैर्य एक गुण है, काई। धैर्य के साथ आप महान चीजें हासिल कर सकते हैं। एक धूप भरी सुबह काई ने बुद्धिमान बूढ़े ऋषि से मिलने का फैसला किया, जो गांव की सबसे ऊंची पहाड़ी पर रहता था। अफवाहों में ऋषि की बुद्धिमत्ता और धैर्य के गुण सिखाने की उनकी क्षमता के बारे में बात की गई। अपने अधीर तरीकों को बदलने के लिए दृढ़ संकल्पित काई सीखने के लिए उत्सुक होकर यात्रा पर निकल पड़ा। एक लंबी और कठिन चढ़ाई के बाद काई अंततः ऋषि के निवास पर पहुंच गया। लंबी, बहती दाढ़ी वाले शांत व्यक्तित्व वाले ऋषि ने हल्की मुस्कान के साथ काई का स्वागत किया। आपका स्वागत है, युवा। मुझ जैसे बूढ़े व्यक्ति से ज्ञान प्राप्त करने की आपकी इच्छा क्या है? ऋषि ने पूछताछ की। मैं धैर्य का गुण सीखना चाहता हूँ, काई ने गंभीरता से उत्तर दिया। मैं अपने आवेगी स्वभाव के कारण मुझे परेशान करने से थक गया हूँ। मैं एक बेहतर इंसान बनना चाहता हूँ। ऋषि ने जानबूझकर सिर हिलाया और काई को अपने पास बैठने के लिए आमंत्रित किया। धैर्य वास्तव में एक महान गुण है, मेरे बेटे, लेकिन ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे एक दिन में सिखाया जा सकता है। इसके लिए अभ्यास, दृढ़ता और स्वयं और अपने आसपास की दुनिया की गहरी समझ की आवश्यकता होती है। इसके साथ ही ऋषि ने काई को एक कहानी सुनानी शुरू की। एक बार एक शक्तिशाली ओक का पेड़ था जो एक विशाल जंगल के बीचों बीच ऊंचा और गौरवान्वित खड़ा था। ओक के पेड़ ने कई तूफानों का सामना किया था और अनगिनत चुनौतियों का सामना किया था, फिर भी वह धरती में गहराई तक जड़ें जमाकर अटल खड़ा रहा। एक दिन ओक के पेड़ के पास एक छोटा पौधा उगाया। अपने विशाल पड़ोसी की ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए उत्सुक पौधा तेजी से बड़ा हुआ और इसकी शाखाएं आकाश की ओर फैल गईं। लेकिन चाहे उसने कितनी भी कोशिश की हो, पौधा कभी भी ओक के पेड़ की ताकत और भव्यता से मेल नहीं खा सका। निराश और अधीर होकर पौधा ओक के पेड़ से चिल्लाया, मैं तुम्हारे जितना लंबा और मजबूत क्यों नहीं हो सकता? मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ, फिर भी हमेशा चूक जाता हूँ।
ओक का पेड़ धीरे से हवा में हिल गया और उत्तर दिया, धैर्य रखो युवा। रोम एक दिन में नहीं बना था और न ही मैं हूँ। मैं आज जो कुछ भी हूँ वो बनने में मुझे विकास, दृढ़ता और लचीलेपन में कई साल लगे। प्रक्रिया पर भरोसा रखें और आप एक दिन अपनी पूरी क्षमता तक पहुंच जाएंगे। पौधे ने ओक के पेड़ की बातों को दिल से लगा लिया और धैर्य रखना सीख लिया। प्रत्येक गुजरते मौसम के साथ ये सूरज, बारिश और मिट्टी से पोषित होकर लगातार बढ़ता रहा। और जैसे जैसे साल बीतते गए, वो पौधा एक शक्तिशाली ओक के पेड़ में बदल गया, जो अपने बुद्धिमान पुराने दोस्त के साथ गर्व से खड़ा था। जैसे ही ऋषि ने अपनी कहानी समाप्त की, काई को समझ की एक नई भावना महसूस हुई। उन्होंने महसूस किया कि सच्ची महानता रातों रात नहीं बल्कि धैर्य, दृढ़ता और समर्पण से हासिल की जा सकती है। धन्यवाद बुद्धिमान ऋषि, काई ने कृतज्ञतापूर्वक कहा। अब मैं समझ गया हूँ कि धैर्य केवल इंतजार करने के बारे में नहीं है, ये प्रक्रिया पर भरोसा करने और खुद पर विश्वास करने के बारे में है। दृढ़ निश्चय से भरे हृदय के साथ काई ने ऋषि को विदा किया और गांव की ओर अपनी यात्रा शुरू की। साथ ही उन्होंने अपने जीवन के सभी पहलुओं में धैर्य का अभ्यास करने का संकल्प लिया, ये जानते हुए कि समय और दृढ़ता के साथ वो उस व्यक्ति के रूप में विकसित होंगे जो वो बनना चाहते थे। और जैसे जैसे मौसम बदलते गए और साल बीतते गए, काई धैर्य और ज्ञान की एक किरण के रूप में विकसित हुई, जिसने दूसरों को अपने जीवन में धैर्य की शक्ति को अपनाने के लिए प्रेरित किया। और इस तरह दूर की पहाड़ी पर एक बुद्धिमान बूढ़े ऋषि द्वारा सिखाए गए कालातीत पाठ से निर्देशित होकर गांव फला फूला।